तो आज हम बनाएंगे पीजा तो इसके लिए मुझे एक चमच पीजा सुस लेना है एक चमच रेटचीली लेना है और इसको हम चारो तरफ सही से फैला लेंगे फिर उसके बाद से इसमे चीज को चारो तरफ फैलाएंगे फिर इसमे हम कासमेरी मिर्च को एड़ करेंगे और इसको चारो तरफ पहला लेंगे, उसके बाद से गाजर को एड़ करेंगे, और इसके चारो तरफ डिजायन बना लेंगे, उसके बाद से प्याज को हम इसमें एड़ करेंगे, उसके बाद से हम इसमें प्याज को एड़ करने के बाद गाजर के चार टुकडो को एड़ करेंग और चारो तरफ चीज को एड़ करेंगे घर का बनाया हुआ पिज्जा का कुछ अलग ही टेस्ट होता है तो आप भी एक बार इसे जरूर ट्राइ करें तो अब इसे हम ले चलेंगे पैन के और और तकरीबन इसको हम 10 मिनट तक कुक करेंगे उसके बाद से इस देखने में